हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel StudyOn। सो बच्चों, इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका के अंतर्गत कक्षा चौथी का आपका जो सब्जेक्ट है बच्चों अंग्रेजी। स्कूलों से आपको जो बुक मिली है एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका की, उसमें कक्षा चौथी का जो आपका अंग्रेजी विषय है उसका संपूर्ण सॉल्यूशन इस वीडियो में हम देखेंगे। जी हाँ बच्चों, जिसमें आपका देखिए टोटल जो आपको यहाँ पर दिया हुआ है अंग्रेजी विषय में उसके सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में दिए जाएंगे। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। देखिए आपकी इसमें अनुक्रमणिका है अंग्रेजी विषय में। देखिए आपको यहाँ पर दिया है सरल क्रमांक, पाठ क्रमांक, पाठ का नाम और पृष्ठ क्रमांक, जिसमें आपका देखिए पहला पाठ है आपका the moon. The moon आपका इसमें पहला पार्ट है और लास्ट पार्ट है आपका देखिए नौवां पार्ट है ग्रीन ग्रास ग्रेव अराउंड, ये आपका देखिए लास्ट लास्ट पार्ट है इसका। तो इसका जो टोटल आपको यहाँ जितने भी देखिए अध्याय दिख रहे हैं एक से लेकर नौ तक, इन सभी के सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में दिए जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। साथ ही साथ बच्चों इससे पहले कि आपके देखिए अगर आप देखिए नेक्स्ट जो किसी भी विषय पे जो सॉल्यूशन पाना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करें, जल्दी आपका संपूर्ण सॉल्यूशन उसका भी अपलोड हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहला आपका देखिए इसमें लेसन है, लेसन नंबर टू the moon, आपका इसमें सबसे पहला लेसन है बच्चों, इसका आंसर हम पहले देखेंगे। इसके बाद सीक्वेंस से सभी अध्याय के हम सॉल्यूशन देखेंगे। तो देखिए वीडियो को लास्ट तक देखना और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना ताकि उनकी भी हेल्प हो। तो चलिए वीडियो हम शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखिए अध्याय दो में आपका the moon में द वेरी शॉर्ट आंसर आपको बोला गया, वेरी शॉर्ट आंसर मतलब बहुत छोटे क्वेश्चन है। आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में उत्तर दे आपको बोला गया बच्चों, जिसमें आपका पहला क्वेश्चन है write the rhyming word for book. Book के लिए आपको राइमिंग वर्ड लिखना है। बुक के लिए आपको राइमिंग वर्ड लिखना है। राइमिंग मतलब जिनके लास्ट अक्षर जो है वैसे ही रहते हैं, जैसे टुक, लुक, बुक, इस प्रकार के जो है रहते हैं शब्द। तो आपको आंसर में लिख लेना है बच्चों टुक, हुक, लुक, ये आपको जो इसके राइट आंसर हो जाएगा। पहले प्रश्न का उत्तर आपको लिखना है, इसका राइमिंग वर्ड हो जाएगा। इसके बाद बच्चों देखिए आपका सेकंड क्वेश्चन है write the opposite of small. Small का आपको देखिए अपोजिट लिखना है, मीन्स देखिए विपरीतार्थक शब्द आपको लिखना है जो इसका उल्टा होगा। स्मॉल, स्मॉल मतलब होता है बच्चों आपका छोटा, तो आपका देखिए बिग, बिग हो जाएगा बड़ा, बड़ा आपको यहाँ लिखना है तो इसका हो जाएगा बिग। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न है कि write the name of a river, एक नदी का नाम आपको यहाँ पर लिखने को कहा गया है। तो बच्चों इसमें आंसर लिखना है आपको द गंगा, द गंगा मतलब गंगा नदी, ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए बच्चों आगे आपको शॉर्ट आंसर बोला गया है, जिसमें आंसर इन वन वर्ड, एक वाक्य में उत्तर दें आपको बोला गया है, जिसमें चौथा प्रश्न है बच्चों व्हाट इज दिस, या जो यह क्या है, आप जो यहाँ चित्र में देख रहे हैं क्या है। तो बच्चों आपको पता होगा ताजमहल है, आपने कई बार इस चित्र में फोन में या फिर कहीं देखा होगा आपको, आपने इसको, तो देखिए आपका देखिए ताजमहल है। तो आंसर में आपको लिखना है बच्चों this is the, this is the Taj Mahal, यह जो ताजमहल है, ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा। चौथे प्रश्न का उत्तर बच्चों आपको ये लिखना है। इसके बाद देखिए आगे बढ़ेंगे, यदि वीडियो स्पीड में है तो वीडियो को रुक रुक कर आप पूरा उत्तर लिखते जाएंगे। इसके बाद देखिए पांचवा है where does the moon shine, जो है चंद्रमा जो है कहाँ चमकता है। तो उत्तर लिखना है बच्चों the moon shines in the sky, ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा the moon shines in the sky.
इसके बाद देखिए छठवां प्रश्न है आपका rearrange the jumbled letters to the from a word. आपको देखिए जम्पलेड वर्ड आपको यहाँ पर दिए हुए हैं, मीन्स इसको आपको ऐसे बनाना है, इनको शब्द आगे पीछे करके लेटर को कि इनका जो कोई अर्थ निकले। तो बच्चों देखिए पहला प्रकार है तो इसका उत्तर होगा big, B I G big, big मतलब होता है बड़ा। इसके बाद देखिए सेकंड है वो है, तो इसका होगा बच्चों बो, बी ओ डब्ल्यू। इस प्रकार आपको इसके छठवें प्रश्न का भी उत्तर ये लिख लेना है, इसका सही उत्तर है। इसके बाद देखिए आगे लॉन्ग आंसर बोला गया बच्चों आपको आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो या तीन वाक्यों में आपको उत्तर लिखना है। तो देखिए सातवां प्रश्न है आपका make three sentence from the above and write table. आपको देखिए कोई भी तीन यहाँ पर सेंटेंस बनाना है इस टेबल को देखकर। ये टेबल में आपको यहाँ पर दिया हुआ है देखिए the Taj Mahal, the sun, the elephant, the full moon, और इस प्रकार से आपको वर्ब दी हुई है और ये सारी चीज़ें आपको यहाँ दी हुई है, इसको आपको जोड़ के जो है यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, इसको आपको यहाँ वाक्य बनाना है। तो देखिए बच्चों एग्जाम्पल दिया आपको the Taj Mahal is made up of while white marble. इस प्रकार आपको तीन वाक्य और बनाने हैं। तो बच्चों पहला हो जाएगा the sun is shining in the sky. आपको देखिए यहाँ से बनाना है, देखिए आपका दिया है the sun इस आपको यहाँ पर जोड़ना है shining in the sky, shining in the sky आपको यहाँ पर इन द स्काई आपको लिख देना है। देखिए इन द स्काई, इस प्रकार आपको ये पूरे को तीनों को जोड़ना है। और देखिए पहला प्रश्न आपको ये हो जाएगा। इस प्रकार आपको देखिए यहाँ पर जोड़ जोड़ कर तीन वाक्य बनाने हैं। तो पहला हो जाएगा बच्चों the sun in the shining in the sky, दूसरा हो जाएगा the elephant is a big animal, तीसरा हो जाएगा बच्चों the full moon looks like O, ये इसका उत्तर हो जाएगा। इस प्रकार आपको तीन सेंटेंस ये बना लेना है, इसका राइट आंसर है। तो बच्चों वीडियो को रुकना है और उत्तर आपको लिखते जाना है। इसके बाद देखिए असेसमेंट वन आपका यहाँ से प्रारंभ हो जाता है। असेसमेंट वन जिसमें आपका बोला गया आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको उत्तर देना है। पहला प्रश्न है बच्चों what looks like a lamp in the air, कौन जो है लैंप का जो एयर में जो लैंप की तरह दिखता है। तो उत्तर लिखना है बच्चों आपका the moon looks like a lamp in the air, ये इसका आपका उत्तर हो जाएगा the moon में चंद्रमा जो है जो हवाओं में जो है क्या दिखता है, लैंप की तरह दिखता है। इसके बाद देखिए आपका शॉर्ट आंसर है बच्चों, शॉर्ट आंसर जिसमें आपको आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में उत्तर दीजिए बोला गया है। तो बच्चे देखिए दूसरा क्वेश्चन है आपका इसका write the name of the two holiday books. Holy books मतलब जो है ग्रंथों से जुड़ी हुई कोई दो बुकों के नाम आपको यहाँ पर लिखने हैं। तो बच्चों उत्तर लिखना है two holy books are, T W हो गया है, एच आपका नहीं होगा, T W O holy books are. पहला हो जाएगा बच्चों रामायण और दूसरा हो जाएगा आपका गीता। ये आपका जो है दो होली बुक्स है, मतलब ग्रंथों से जुड़ी हुई बुक है, तो आपको इनके नाम ये लिख लेना है। टी डब्ल्यू ओ होगा आपका, टू हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका तीसरा प्रश्न है कि write the four lines in the poem the moon, कविता की चार लाइन आपको यहाँ पर लिखे कहा गया है। तो देखिए बच्चों पहला है आपका ओ, तो आपको लिखना है बच्चों लुक एट द मून, दूसरा लिखा है see is shining up there, तीसरा लिखा बच्चों ओ mother is mother she looks, आगे लिखना है बच्चों likes a lamp in the air. इस प्रकार आपको देखिए उत्तर आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, आपको वीडियो को रोकना है, पूरा उत्तर लिखना है, इसका राइट आंसर है।
इसके बाद देखिए बच्चों आपका अध्याय तीन है अप्पू एंड अनु। तो देखिए अप्पू एंड अनु के भी सभी प्रश्नों के उत्तर हम देखेंगे। तो देखिए इसमें सबसे पहले आपको बोला गया very short answer, answer in one word, एक शब्द में आपको उत्तर लिखने को कहा गया है। तो देखिए पहला प्रश्न है आपका whom did the elephant meet, elephant जो है किससे मिला, मतलब हाथी किससे मिला। तो आपने कविता पढ़ी होगी तो आपको पता होगा एन आंट, एक चींटी से मिला था, ये इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन है कि सेकंड क्वेश्चन है write the opposite of happy, happy का अपोजिट वर्ड लिखना है। अपोजिट मतलब विपरीत वाला, हैप्पी मतलब होता है बच्चों खुशी, तो दुखी को क्या बोलेंगे अपन, अनहैप्पी। अनहैप्पी यू एन लगा देना आपको यहाँ सामने और इसमें अनहैप्पी आपको यहाँ उत्तर में लिख देना है, इसका उत्तर होगा। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न है rearrange the letters to the to from the new word, आपको न्यू वर्ड जो है रीअरेंज करके वर्ड को न्यू वर्ड यहाँ पर बनाना है जिसका कोई अर्थ हो। तो उत्तर लिखना है बच्चों, पी दिया हुआ है तो आपको ई और एन यहाँ पर लिखना है, पेन हो जाएगा आपका ये। तीसरे प्रश्न का उत्तर आपको ये लिखना है। इसके बाद देखिए आपका शॉर्ट आंसर है, answer in one one sentence, एक वाक्य में आपको उत्तर दे बोला गया है। तो चौथा क्वेश्चन है बच्चों what is the name of the ant, चींटी का नाम क्या था, इस कविता में चींटी का नाम आपको बताना है। तो उत्तर लिखना बच्चों Anu is the name of ant, ant, ये मतलब ये मतलब हो जाएगा चींटी, चींटी का नाम था जो आपका अनु था, इसका उत्तर हो जाएगा। चौथे प्रश्न का उत्तर आपको लिखना है। इसके बाद देखिए आगे आपका पांचवा प्रश्न है बच्चों where was the elephant going, जो है कहाँ जो है हाथी जा रहा था। तो उत्तर होगा बच्चों the elephant was going to market, जो हाथी जो है मार्केट में बाजार जा रहा था, इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए छठवां प्रश्न है कि when do we use an umbrella, हम कब जो है छाते का यूज़ करते हैं। तो उत्तर लिखना बच्चों we use an umbrella in rain, वर्षा के समय जो है हम छाते का उपयोग करते हैं, अम्ब्रेला का यूज़ करते हैं, इसका उत्तर आपका है। इसके बाद देखिए बच्चों आपका सातवां क्वेश्चन है, लॉन्ग आंसर आपको यहाँ पर बोला गया है, जिसमें आपको बोला गया है आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो तीन वाक्यों में उत्तर दे। आपको दो से तीन वाक्यों में यहाँ पर दो उत्तर इनके देना है प्रश्नों के। तो देखिए सातवां प्रश्न है write four lines on elephant using the word from the box, आपको दिए गए शब्दों से हाथी पर जो चार लाइन लिखे बोला गया है, आपको हाथी पर चार लाइन लिखनी है दिए गए शब्द से। शब्द क्या है आपके, ट्रंक, टीथ, ईयर और लेग्स। आपको इन चार जो है शब्द दिए गए हैं, इनसे बनाकर आपको हाथी के बारे में चार वाक्य लिखने हैं। तो देखिए बच्चों पहला वाक्य आपका हो जाएगा the elephant is a big trunk, trunk आपका यहाँ पर आ गया, देखिए ट्रंक आपको यहाँ दिया हुआ है। दूसरा लिखा है बच्चों the elephant is two four legs, तो देखिए लेग्स आपका दिया हुआ है, लेग्स आपका देखिए यहाँ आ गया। तीसरा बच्चों the elephant is two large ears, तो देखिए ईयर आपका यहाँ दिया हुआ है, तो देखिए ईयर्स आपका यहाँ पर आ गया। चौथा है बच्चों the elephant is two large teeth, तो देखिए टीथ आपका यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए टीथ यहाँ पर आपका है। इस प्रकार आपको बच्चों चारों जो है आंसर ये लिख लेने, इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा। इसके बाद देखिए असेसमेंट टू आपका यहाँ से प्रारंभ हो जाता है, जिसमें आपको देखिए आंसर इन वन वर्ड बोला गया है, एक शब्द में आपको उत्तर देना बच्चों। तो देखिए पहला प्रश्न है what is the name of in the elephant, आपको देखिए हाथी का नाम आपको यहाँ पर बताना है। तो बच्चों इसका उत्तर हो जाएगा अप्पू, अप्पू जो है हाथी का नाम था, ये आपको उत्तर में लिख देना है।
इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर आपको यहाँ पर बोला गया बच्चों, आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको उत्तर देना है, जिसमें क्वेश्चन नंबर टू है where does an aeroplane fly, हवाई जहाज कहाँ उड़ता है, एरोप्लेन कहाँ उड़ता है। तो आपने देखा होगा एरोप्लेन जो आकाश में उड़ता है। तो उत्तर लिखना बच्चों an aeroplane flies in the sky, जो, जो है एरोप्लेन आकाश में उड़ता है। आपका इंग्लिश है, उसको आपको लिख देना है। इसके बाद देखिए छठवां आपका आगे है, लॉन्ग आंसर है आपका, आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्यों में आपको यहाँ पर उत्तर देना है। तो देखिए बच्चों तीसरा प्रश्न है, write three sentence from the given table. Table से आपको देखिए तीन वाक्य आपको यहाँ बनाना है मिलाकर इनको, और यहाँ पर आपको उत्तर लिखना है। देखिए उत्तर आपको लिखना है Appu was going to market, आपको एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो आंसर लिखना है बच्चों Appu meet an ant. Second हो जाएगा अप्पू वाज एन एलिफेंट। तीसरा बच्चों हो जाएगा बच्चों Appu took out his umbrella. ये आपके तीन जो है इसके उत्तर हो जाएंगे। आपको वीडियो को रोककर ये पूरा उत्तर लिखना है, इसका राइट आंसर है। इसके बाद देखिए आगे बढ़ेंगे तो लेसन नंबर फोर है आपका Chee Chee the baby bird. Chee Chee the baby bird आपका लेसन का नाम है। तो देखिए वेरी शॉर्ट आंसर आपको सबसे पहला बोला गया है आंसर इन वन वर्ड, आपको एक शब्द में जो यहाँ पर उत्तर देना है। देखिए पहला प्रश्न है बच्चों what was the name of the baby bird, baby bird का नाम क्या था। तो उत्तर लिखना बच्चों आपको चीची, चीची जो है बेबी बर्ड का नाम था, इसका उत्तर हो जाएगा। सेकंड प्रश्न है बच्चों आपका कि where was the bird Chee Chee, जो है बर्ड जो है आपकी थी वो चीची कहाँ कर रही थी। तो बच्चों इसका हो जाएगा in a cage, in a cage इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको लिख लेना है। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न है rearrange the letters to make a word, आपको जो है वर्ड बनाने के लिए रीअरेंज करना है। तो देखिए टी ए आर टार आपको यहाँ पर बोला गया है, तो आपको सही बनाना है इसको ताकि इसका कोई अर्थ निकले। तो देखिए बच्चों इसका उत्तर आपको लिखना है R A T rat, rat इसका उत्तर हो जाएगा, ये आपको यहाँ पर जो है लिख देना है। इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर है आपका यहाँ पर आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको यहाँ पर उत्तर देना है। देखिए चौथा प्रश्न है आपका where did the baby bird fall, baby bird fall कहाँ कर रही थी। तो उत्तर लिखना है बच्चों आपका the baby bird fall on the ground, ये इसका आपका उत्तर हो जाएगा, ये आपको पूरा लिखना है। इसके बाद देखिए पांचवा प्रश्न है कि who found the baby bird, किसने जो है बेबी बर्ड को ढूंढा। तो उत्तर लिखना है बच्चों आपको Raju and Mona found the baby bird, इसका आपका उत्तर हो जाएगा, ये आपको लिखना है। इसके बाद देखिए आपका छठवां प्रश्न है who said let me try, ये जो who said किसने कहा कि let me try, तो उत्तर लिखना बच्चों a said a rat said let me the try, ये आप ये जो है चूहे ने कहा, चूहे ने, रेट मतलब होता है चूहा, तो इसका उत्तर आपको ये पूरा लिख लेना है। इसके बाद देखिए लॉन्ग आंसर है आपका यहाँ पर आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्यों में आपको यहाँ पर उत्तर देना है बच्चों, जिसमें सातवां प्रश्न है write three lines about the lesson using given word, आपको देखिए दिए गए शब्दों का यूज करके कोई तीन लाइन बनानी है आपको। तो देखिए बेबी बर्ड के जॉय, आपको यहाँ पर जो है वर्ड दिए हुए हैं, तो देखिए इनसे आपको वाक्य बनाने हैं। तो पहला वाक्य हो जाएगा बच्चों Raju and Meena found the baby bird, तो देखिए बेबी आपका यहाँ आ गया पहले में। दूसरा बच्चों the bird Chee Chee in a cage, तो देखिए बर्ड आपका यहाँ पर आ गया।
देखिए बर्ड आपका यहाँ पर आ गया। फिर देखिए तीसरा लिखना है Chichi was full of joy, ये इसका आपका उत्तर हो जाएगा। देखिए आपको यहाँ जॉय, जॉय यहाँ आपको दिया हुआ है तो जॉय आपका देखिए यहाँ पर आ गया। इस प्रकार आपको कोई तीन वाक्य बनाना था, ये आपका उत्तर हो जाएगा बच्चों। इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ेंगे तो असेसमेंट तीन आपका यहाँ है बच्चों की। असेसमेंट तीन में बोला गया आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको यहाँ पर उत्तर लिखना है। तो आपको उत्तर लिखना है बच्चों। पहला क्वेश्चन है write the name of the pictures. Picture में आपको देखिए एक पेड़ दिख रहा है तो यहाँ पर आपको इंग्लिश में इसका नाम लिखना है। तो ये टी आपको दिया हुआ है तो आर डबल ई ट्री आपको लिखना है, क्योंकि इंग्लिश में जो है पेड़ को जो है ट्री कहा जाता है। इसके बाद देखिए आगे शॉर्ट आंसर आपको यहाँ पर दिया हुआ है बच्चों। शॉर्ट आंसर जिसमें आपको क्या बोला गया है कि शॉर्ट आंसर है answer in the one sentence, एक वाक्य में आपको यहाँ पर उत्तर लिखना है। तो देखिए पहला प्रश्न है आपका पंचुएट द फॉलोइंग। तो देखिए आपको, आपको पंचुएट करना है, वाक्य आपको दिया हुआ है इसको पंचुएट करना है, सही तरीके से लिखना है। तो देखिए Reti cut the cage open, आपको देखिए इस प्रकार दिया हुआ है, इसको पंचुएट करके आपको लिखना है। तो उत्तर लिखना बच्चों रेटी में देखिए आर आपका पहला जो है वर्ड है सेंटेंस का तो ये बड़ा हो जाएगा, Reti put in the cage open, और यहाँ आपको फुल स्टॉप लगाना है। इस प्रकार आपको ये जो है पूरा उत्तर लिख लेना है, ये पहले प्रश्न का आपका उत्तर है। इसके बाद देखिए लॉन्ग आंसर, लॉन्ग आंसर आपको यहाँ बोला गया है आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, एक एक वाक्य में जो उत्तर दिया आपको बोला गया है। पहला प्रश्न है बच्चों name the birds write ends on the sentence for each. आपको यहाँ बर्ड दिए हुए हैं उनके आपको नाम लिखना है। जिस प्रकार आपको देखिए पहले में कौवा दिया हुआ है तो इसमें लिखा हुआ है दिस इज अ क्रो, ये जो यह कौवा है। इसी प्रकार आपको देखिए दूसरे में दिया हुआ है आपको यहाँ पर देखिए पैरोट दिया हुआ है, मतलब तोता दिया हुआ है, तो इसको आपको बताना है सेंटेंस लिख के। तो इसमें देखिए खाली में आपको लिखना है खाली स्थान में this is a parrot, parrot इसका उत्तर हो जाएगा, आपको दूसरे में ये लिख लेना है। इसके बाद देखिए तीसरा आपको यहाँ कबूतर दिया हुआ है, तो कबूतर में आपको क्या लिखना है this is a pigeon, pigeon जो है कहा जाता है आपका हो जाएगा। इसके बाद देखिए चिड़िया है तो this is a sparrow, sparrow आपको यहाँ पर लिख देना है, ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा। ये आपको पूरे नाम बच्चों इस तरीके से लिखने हैं। इसके बाद देखिए लेसन नंबर आठ है आपका भोला काइट, भोला की जो है पतंग, भोला की पतंग आपका लेसन नंबर एट है। तो इसमें पहला प्रश्न है बच्चों very short answer, answer in one word, एक शब्द में आपको यहाँ पर उत्तर देना है। देखिए पहला प्रश्न है name the festival of kites, तो पतंगों के जो त्यौहार को जो क्या कहा जाता है, कौन सा त्यौहार होता है आपका पतंगों का, आपको बताना है। तो आंसर लिखना है बच्चों मकर संक्रांति, मकर संक्रांति इसका उत्तर हो जाएगा। आपने मकर संक्रांति में जो पेड़ जो है खुद से जो है पतंग उड़ाई होगी या फिर आपको पतंग उड़ते हुए देखी होगी, तो ये जो आपका जो है क्या होता है, ये जो पतंगों का आपका त्यौहार होता है। दूसरा बच्चों do you like flying kites, तो ये लिखना है बच्चों क्या आप जो है पतंग उड़ाना पसंद करते हैं, तो उत्तर आपको लिखना है yes I like flying kites, ये इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न है what is the name of monkey, बंदर का नाम क्या था, तो उत्तर लिखना बच्चों क्या है, तो आपको लिखना मटरू, मटरू इसका उत्तर हो जाएगा M A T R U, Matru. इसके बाद देखिए आगे शॉर्ट आंसर है आपका, आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको यहाँ पर उत्तर देना है। तो देखिए चौथा प्रश्न है write write the name of the two things you can see in the picture, आपको देखिए पिक्चर में जो है कौन कौन सी दो चीज़ें दिख रही है आपको यहाँ पर बताना है। तो उत्तर लिखना है बच्चों आपको काइट एंड स्काई, जो पतंग और मुझे आसमान जो है पिक्चर में दिख रहा है, इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए पांचवा प्रश्न है rearrange the word and make meaningful sentence, आपको रीअरेंज करके शब्दों को जो है मीनिंगफुल वर्ड आपको बनाना है।
देखिए द सूरज ट्री क्लाइम्स, इस प्रकार आपको आगे पीछे शब्द दिए हुए हैं। तो देखिए इसका सही उत्तर आपको लिखना है। तो आपको लिखना है बच्चों सूरज क्लाइम्स द ट्री, ये इसका उत्तर होगा पहले का। और दूसरा देखिए इट लेट गो हाइयर, तो देखिए इसको भी आगे पीछे करके आपको बनाना है। तो इसका हो जाएगा बच्चों लेट इट गो हाइयर, ये आपका इसका उत्तर है, ये आपको पूरा लिखना है। इसके बाद देखिए छठवां प्रश्न है, what do Bhola throw to monkey, Bhola ने मंकी को मारने के लिए क्या किया, क्या फेंका मंकी के पास। तो उत्तर लिखना है बच्चों Bhola throw up banana to monkey, जो है बंदर के पास जो है भोला ने बनाना फेंका, बनाना मीन्स केला फेंका, ये आपका इसका उत्तर है। इसके बाद देखिए आपके आगे है, आगे है लॉन्ग आंसर है आपका यहाँ पर। इसमें आपको बोला गया आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, आपको दो या तीन वाक्यों में जो इन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। जिसमें बच्चों आपका देखिए सातवां प्रश्न है कि join the dots colour and the pictures write two sentence about it the picture. आपको देखिए यहाँ पर जो पॉइंट दिए हुए इनको पूरे जोड़ना है, जॉइंट करना है, जोड़ना है। तो देखिए आपको कुछ इस प्रकार जोड़ना है और कलर करना है। देखिए जॉइंट आपको जो दिए बच्चों इस प्रकार जैसा हम आपको जोड़कर दिखा रहे हैं, ये पूरा आपको देखिए बिंदु को पूरा इस प्रकार आपको ये जोड़ना है लाइन से बराबर करके, ये आपका पूरा जो चित्र हो जाएगा इस प्रकार आपको ये जोड़ना है। देखिए इस प्रकार आपको ये पूरा जो दिख रहा है इसको आपको ये पूरा जोड़ना है और बंदर बना लेना है और इसमें आपको जो कलर करना है अपने अनुसार, अपने अनुसार इसमें जो आपको कलर कर लेना है, जो आप चाहते हो आपको कर लेना है। जिसको आपको पूरे डॉट्स को मिला लेना है, इसका उत्तर हो जाएगा और कलर कर देना है। इसके बाद देखिए इसका नाम आपको यहाँ पर लिखना है। तो देखिए दो सेंटेंस आपको देने को यहाँ पर बोला गया है। तो देखिए पहला हो जाएगा बच्चों the monkey name is Matru, जो इस बंदर का नाम मटरू है। दूसरा हो जाएगा बच्चों Matru lives on the tree, जो है मटरू कहाँ रहता है, पेड़ पर, बंदर जो है पेड़ पर रहता है, इसका उत्तर है, ये आपको लिख लेना है। इसके बाद देखिए असेसमेंट फोर है आपका यहाँ पर, जिसमें आंसर इन वन वर्ड, आपको एक शब्द में उत्तर दीजिए बोला गया है। जिसमें पहला प्रश्न है बच्चों डू मंकी लाइक बनानास, तो देखिए क्या मंकी जो है केले पसंद होते हैं, बंदर को केले पसंद होते हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों यस मंकी लाइक बनानास, ये इसका आपका उत्तर हो जाएगा, ये आपको लिख देना है। इसके बाद देखिए आपका आगे है शॉर्ट आंसर है आपका, शॉर्ट आंसर आपको यहाँ पर बोला गया है आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको उत्तर देना है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है write in I N G from the following word, आपको I N G लगाकर यहाँ पर शब्द बनाना है। तो देखिए फ्लाई दिया हुआ है तो इसका हो जाएगा बच्चों फ्लाइंग, होल्ड दिया हुआ है तो इसका हो जाएगा होल्डिंग। इस प्रकार आपको इसका उत्तर लिख देना है। इसके बाद देखिए लॉन्ग आंसर है आपका यहाँ पर कि आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्यों में आपको यहाँ पर उत्तर देना है बच्चों। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपका write two three sentence on Makar Sankranti. Makar Sankranti आपका जो त्यौहार होता है आपका पिछले दिन कुछ गया है, अभी जनवरी में आपका मकर संक्रांति गया है, चौदह जनवरी को आपका मकर संक्रांति था। तो उस फरी उस जो है फेस्टिवल के बारे में, उस त्यौहार के बारे में आपको जो है कुछ यहाँ लाइन लिखनी है। तो पहला लिख देना बच्चों Makar Sankranti is a Indian festival, Makar Sankranti एक भारतीय त्यौहार है। दूसरा लिखना बच्चों this is the festival of kites, है जो पतंगों का त्यौहार है। तीसरा लिखना बच्चों we celebrate Makar Sankranti every year, हम जो हर साल मकर संक्रांति को जो मनाते हैं। ये आपका उत्तर हो जाएगा तीन, तीसरे प्रश्न का बच्चों ये पूरा उत्तर आपको लिखना है।
इसके बाद देखिए नौवां लेसन है आपका फाइंड योर स्वीट्स, आपकी जो है अपनी जो है फाइंड योर स्वीट्स, इस प्रकार आपको यहाँ पर नौवा जो है आपका लेसन है इसमें, जिसमें आपको देखिए वेरी शॉर्ट आंसर आपका यहाँ पर बोला गया है। वेरी शॉर्ट आंसर है बच्चों। पहला आंसर आपका आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको यहाँ पर उत्तर देना है। तो देखिए पहला प्रश्न है इसका write the word beginning with S, जो एस से जो स्टार्ट होते हैं वाले आपको दो वर्ड लिखना है। तो देखिए सम एंड स्वीट, इस प्रकार आपको लिख लेना है जो एस से स्टार्ट होते हैं आपके। दूसरा प्रश्न है बच्चों write the opposite for under, under मतलब होता है अंदर, तो देखिए बाहर को क्या बोलेंगे, अपोजिट वर्ड बोला गया इसमें, विपरीतार्थक शब्द, तो उसमें लिखना है बच्चों आपको ओवर, ओवर इसका जो है उत्तर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है बच्चों who made the sweet, sweet जो है किसने बनाया, तो बच्चों इसमें लिखना है मदर, मम्मी ने जो है स्वीट मतलब मिठाई जो है बनाई। इसके बाद देखिए आगे आपका शॉर्ट आंसर है बच्चों, जिसमें आपका बोला गया आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको यहाँ पर उत्तर देना है। तो देखिए चौथा प्रश्न है what was inside the small box, small box के अंदर क्या था, तो उत्तर लिखना है बच्चों a big box inside the small box, जो है एक बड़ा बक्सा था छोटे बक्से के अंदर, किस प्रकार था ये पता नहीं, लेकिन जो बड़ा बक्सा था। इसके बाद देखिए पांचवा प्रश्न है what was under the bed, जो बेड के अंदर क्या था, तो उत्तर लिखना है बच्चों a box was under the bed, ये इसका आपका पांचवें प्रश्न का उत्तर आपको ये लिख लेना है। इसके बाद देखिए छठवां प्रश्न है where did Seema find the box, जो सीमा जो है कहाँ जो है बॉक्स को ढूंढा, तो उत्तर लिखना बच्चों Seema found a box under a bed, bed के नीचे जो है अंदर जो है उनने जो है बॉक्स को ढूंढा। ये आपके छठवें प्रश्न का उत्तर आपको लिखना है। इसी प्रकार देखिए आगे, आगे है आपका लॉन्ग आंसर आपको बोला गया है आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्यों में आपको यहाँ पर उत्तर देना है बच्चों, जिसमें सातवां प्रश्न है आपका की write three sentence from the given table, आपको दिए गए टेबल से तीन वाक्य यहाँ पर जो है लिखना है। देखिए किस प्रकार लिखना है आपको, एग्जाम्पल आपको दिया गया है मीना गोज टू मार्केट, इसी प्रकार आपको मीना और इसको जो पूरा वर्ब को आपको जोड़कर जो है वाक्य बनाना है। तो देखिए इसका उत्तर आपको किस प्रकार लिखना है, पहला लिखना है Meena find to the book है बुक हर सेल्फ। देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है मीना, मीना आपको दिया हुआ है, फाइंड से दिया हुआ है टू बुक हर सेल्फ, इस प्रकार आपको तीनों को आपने जब जोड़ा तो आपका देखिए पहला वाक्य बना, पहला वाक्य आपका बना। इसी प्रकार आपका दूसरा हो जाएगा Meena finds the bottle, Meena finds the bottle हो जाएगा। इसके बाद तीसरा Meena goes to the bottle, देखिए Meena goes to the bottle, इस प्रकार आपको लिख लेना है। तीनों जो है आपको ये इसका उत्तर हो जाएगा, आपको ये लिखना है। इसके बाद बच्चों देखिए असेसमेंट फाइव है आपका यहाँ पर, जिसमें आपको बोला गया आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको यहाँ पर उत्तर देना है बच्चों। पहला प्रश्न है वू मेड द स्वीट, जो मिठाई किसने बनाई थी, तो उत्तर हो जाएगा mother, M O T H E R Y R, इस प्रकार आपको मदर लिखना है, M O T H E R, ये आपका मदर हो जाएगा। इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर है आपका यहाँ पर आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको उत्तर देना है। दूसरा क्वेश्चन है बच्चों punctuate the following sentence, punctuate करना है मीन्स आपको जो गलत दिया हुआ है यहाँ पर इसको आपको पंचुएट में सही करके लिखना है। तो देखिए वेयर is cat, तो ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है तो आपको क्वेश्चन मार्क आपका यहाँ नहीं लगा हुआ है, तो आपको लिखना है देखिए वेयर इज अ केट, आपको यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क इस प्रकार लगा देना है।
ये आपके दूसरे प्रश्न का बच्चों उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए आगे आपका long answer, answer in two और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्यों में आपको उत्तर दे बोला गया है, जिसमें तीसरा प्रश्न है बच्चों use the words given below and write two three sentence. आपको दिए गए शब्दों का यूज़ करके दो से तीन वाक्य बनाना है, जिसमें आपका देखिए बर्थडे, गिफ्ट, सोनू, फ्रेंड्स, ये आपको चार वर्ड दिए हुए हैं, इसमें आपको दो से तीन वाक्य आपको बनाना है इनको यूज़ करके। तो देखिए पहला, today birthday of Meena, birthday आपका पहले वाक्य में आ गया। दूसरा सोनू इज़ गुड बॉय, देखिए गुड आ गया आपका, देखिए गिफ्ट सोनू, सोनू आपका दिया, देखिए सोनू आपका यहाँ आ गया। तीसरा Rajesh and Kunal are my friends, देखिए फ्रेंड्स आपका तीसरे में दिया हुआ आपका यहाँ आ गया। इस प्रकार आपको पहले, दूसरे और तीसरे जो सेंटेंस को ये पूरा लिख लेना है, इसका उत्तर है। इसके बाद देखिए दसवां प्रश्न है आपका रेन ड्रॉप। रेन ड्रॉप आपका देखिए लेसन है, लेसन नंबर है दसवां रेन ड्रॉप। तो इसके भी आंसर हम देखेंगे। तो देखिए वेरी शॉर्ट आंसर है आपका, आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको यहाँ उत्तर देना है बच्चों। देखिए आपको यहाँ लीफ दिख रही है, मीन्स पत्ती, पेड़ की पत्ती दिख रही है। तो उत्तर लिखना बच्चों क्वेश्चन नंबर वन है आपका, what is the colour of the leaf. Leaf मतलब पत्ती का कलर क्या होता है, अपने पत्ती पेड़ों में देखियोगे उसका कलर क्या होता है आपको बताना है। उत्तर लिखना बच्चों ग्रीन, हरा होता है, ये इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए आगे बढ़ेंगे तो आगे आपका दूसरा क्वेश्चन है write the name of the fruits. आपको यहाँ देखिए फ्रूट्स दिख रहा है, कौन सा है आपका आम है, तो आपको यहाँ आम लिख लेना मीन्स मैंगो, इसको इंग्लिश में मैंगो कहते हैं, आपको ये लिखना है। तीसरा प्रश्न है बच्चों write the name of the thing given in the picture. Picture में आपको कौन सी चीज़ दी गई है आपको लिखना है। ये क्या है आपकी बॉल है, B A A double L, ये आपका बॉल मीन्स गेंद है आपका, ये आपको लिख लेना है। इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर आपका यहाँ पर, शॉर्ट आंसर आपको क्या बोला गया है, आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको यहाँ पर उत्तर देना है बच्चों, जिसमें चौथा प्रश्न है आपका what moves round the sun, क्या जो है आप सूर्य के आसपास क्या घूमती है, तो उत्तर आपको लिखना है बच्चों the sun moves around the sun, the earth, earth हो जाएगा मीन्स पृथ्वी जो है सूर्य के आसपास घूमती है। इसके बाद देखिए पांचवा है write one part of a tree, tree के कोई एक पार्ट का आपको यहाँ पर उत्तर लिखना है, मतलब नाम लिखना है, तो उत्तर लिखना है बच्चों लीफ, पत्ती, पत्ती इसका जो एक पार्ट होता है। इसके बाद देखिए आगे आपका छठवां प्रश्न है what is like a rain drop, कैसा जो रेन ड्रॉप कैसा होता है, तो उत्तर लिखना बच्चों reds like a rain drop, ये इसका उत्तर हो जाएगा छठवें प्रश्न का। इसके बाद देखिए आपका लॉन्ग आंसर है बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन है, write the name of the fruits in a column A and flowers in a column B from the given words. आपको दिए गए शब्दों में से आपको देखिए फ्रूट्स छांटना है और यहाँ पर फूलों को छांट के यहाँ पर नाम लिखना है। देखिए मैंगो, रोज, ऑरेंज, लिली और एप्पल, आपको यहाँ फल है और आपको देखिए पुष्प के नाम है, मीन्स फूलों के नाम है, इसको आपको जो है अलग अलग करके लिखना है। कॉलम ए है आपका, कॉलम बी है। कॉलम ए में आपको देखिए फलों के नाम लिखने हैं, तो आपको लिखना है मैंगो, एप्पल, मैंगो, ऑरेंज और एप्पल, मीन्स आम, संतरा और जो है सेब, ये जो है फलों के नाम है। कॉलम बी में बच्चों आपको लिखने हैं जो है पुष्प मतलब फूल, फूलों के नाम, तो आपको लिखना है रोज़, लिली, ये जो आपको दोनों फूलों के नाम है। इस प्रकार आपको इसका कॉलम में भर देना है।
इसके बाद देखिए असेसमेंट छः है बच्चों आपका यहाँ से असेसमेंट छः, जिसमें आपको बोला गया आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको यहाँ पर उत्तर दीजिए बोला गया है। तो देखिए पहला प्रश्न है आपका write the rhyming word for hand. Hand का आपको राइमिंग वर्ड लिखना है। हैंड मतलब देखिए हाथ होता है, तो देखिए हाँ, राइमिंग वर्ड मतलब क्या होता है, मिलते जुलते शब्द, तो हैंड, बैंड, पेंड, ये आपको जो है इसके राइमिंग वर्ड हो जाएंगे जिनके लास्ट के अक्षर जो है वैसे ही रहते हैं। तो आपको लिख देना बच्चों land, L A N D, land हो जाएगा आपका राइमिंग वर्ड। इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर है आपका आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको उत्तर दे बोला गया बच्चों, जिसमें एक दूसरा प्रश्न है आपका where does the sun rise, sun जो है, जो सूर्य जो है कहाँ से उगता है, तो उसका उत्तर हो जाएगा होगा बच्चों the sun rises in the east, जो सूर्य पूर्व से उगता है। ये इसका आपको उत्तर लिख लेना है, इसका राइट आंसर है। इसके बाद देखिए लॉन्ग आंसर है आपका यहाँ पर कि आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्यों में आपको उत्तर देना है, जिसमें क्वेश्चन नंबर तीन है बच्चों name any four parts of a tree and make three sentence using them, जो है पेड़ के किन्हीं तीन पार्ट के आपको नाम लिखने हिस्से के, और उसका जो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा एक वाक्य में आपको उत्तर लिखना है। देखिए पहला प्रश्न है आपका लीफ, मतलब पहला आंसर में आपको लिखना है लीफ, तो आपको इसमें वाक्य लिखना है leaf is a green colour, जो लीफ का कलर जो है जो है हरा होता है, पत्ती का कलर पेड़ों की। दूसरा बच्चों ट्रंक, ट्रंक में जो शाखाएं, तो आपको लिखना है बच्चों trunk is a main part of a tree, trunk मतलब जो जड़ शाखाएं होती है, आपको इसमें जो ये वाक्य बनाना है। इसके बाद देखिए तीसरा आपका ब्रांचेस, तो ब्रांच आपका देखिए ब्रांच शाखा होती है, ट्रंक मतलब जड़ होती है, तो देखिए ब्रांच मतलब शाखा, तो the branches are divide in a more parts, आपकी जो ब्रांच रहती है, शाखाएं रहती है पेड़ों में कई तरह से जो विभाजित होती है, आपको ये लिखना है। आपके तीसरे प्रश्न का बच्चों पूरा उत्तर है, आपको ये लिख लेना है। इसके बाद देखिए लेसन नंबर तेरह है द पोस्टमैन, द पोस्टमैन आपका ये लेसन है। तो देखिए वेरी शॉर्ट आंसर आपको सबसे पहले यहाँ पर बोला गया है, तो देखिए आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में बच्चों आपको यहाँ पर उत्तर देना है। पहला प्रश्न है वो ब्राइंग्स और लेटर्स, कौन जो हमारे लेटर को जो है बांटता है, तो उत्तर लिखना है बच्चों पोस्टमैन, पोस्टमैन आपने देखा होगा डाकिया जिसे कहते हैं। दूसरा प्रश्न है बच्चों write the rhyming word for clear, clear के लिए आपको राइमिंग वर्ड लिखना है जो है मिलता जुलता, तो आपको लिखना है बच्चों dear, D E A, D E A R, ये आपका डियर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है वो सेव्स क्लोथ्स फॉर अस, कौन जो है हमारे लिए जो है कपड़े सिलता है, तो उत्तर लिखना बच्चों tailor, T A I L O R, tailor इसका उत्तर है आपकी स्क्रीन पर है। इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर है आपके आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में बच्चों आपको यहाँ पर उत्तर लिखना है। तो देखिए पहला प्रश्न है आपका what is the poem about, poem किसके बारे में है, तो उत्तर लिखना है बच्चों the poem is about the postman, postman के बारे में जो है पोएम है। दूसरा प्रश्न है what does a farmer grow, farmer क्या उगाता है, तो बच्चों लिखना है फार्मर ग्रो his crops, जो अपनी फसल को उगाता है, इसका उत्तर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है where does a doctor work, doctor कहाँ पर काम करते हैं, तो उत्तर लिखना है बच्चों doctor work in the hospital, doctor जो है हॉस्पिटल में, अस्पताल में जो काम करते हैं, इसका उत्तर है।
इसके बाद बच्चों देखिए लॉन्ग आंसर है आपका यहाँ पर, look at the pictures and write two three sentence on it. ये पिक्चर को आपको देखना है और इसके बारे में दो से तीन वाक्य लिखना है। यहाँ आपको मैडम दिख रही है, यहाँ बोर्ड दिख रहा है जो पढ़ा रही है मैडम, इसके बारे में आपको तीन वाक्य लिखना है। तो देखिए पहला वाक्य आपको लिखना है बच्चों, अ टीचर टीचर्स स्टूडेंट, जो टीचर जो टीचर स्टूडेंट को पढ़ा रही है। दूसरा हो जाएगा teacher do write on the black board, black board में टीचर लिख रही है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको दूसरा ये लिखना है। तीसरे में लिखना है बच्चों I call teacher ma'am, इस चीज़ जो है मैं इस टीचर को जो मैम कहकर बुलाता हूँ, जैसे कि मैडम आपको ऊपर दी हुई है। ये आपको तीनों वाक्य यहाँ पर लिख देना है, इसका उत्तर है। इसके बाद देखिए असेसमेंट सात है बच्चों आपका यहाँ पर, जिसमें आपका देखिए आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में बच्चों आपको उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है वो ट्रीट्स पेशेंट्स, जो पेशेंट में से जो है बीमार को, बीमारों को कौन जो सुधारता है। उत्तर लिखना बच्चों डॉक्टर, डॉक्टर इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर है आपका यहाँ पर, आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में बच्चों आपको उत्तर लिखना है। पहला क्वेश्चन है name any two things that a postman brings, ऐसी दो चीज़ों के नाम बताइए जो पोस्टमैन जो बांटता है या फिर बांटने का काम करता है। उत्तर लिखना बच्चों लेटर एंड न्यूज़, ये इसका उत्तर हो जाएगा। लेटर और पत, लेटर पत्र और जो है न्यूज़ को जो है बांटता है पोस्टमैन। इसके बाद बच्चों आपका देखिए लॉन्ग आंसर है, आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्यों में आपको यहाँ पर उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है where write a sentence each about a postman, a doctor and a tailor. आपको देखिए पोस्टमैन, डॉक्टर और जो है टेलर के लिए एक एक वाक्य आपको यहाँ पर लिखना है। पहला लिखना है बच्चों पोस्टमैन, तो पोस्टमैन का एक लाइन लिखना है आपको, the postman brings the letter, postman जो है लेटर को बांटता है, पत्रों को बांटता है। दूसरा हो जाएगा डॉक्टर, और डॉक्टर ट्रीट्स पेशेंट, तो पेशेंट, तो बच्चों जो है डॉक्टर रहता है वो जो डॉक्टर रहता है वो पेशेंट मतलब जो बीमार लोग रहते हैं उनको ट्रीट्स करता है, सुधारता है। तीसरा हो जाएगा बच्चों टेलर, आपको लिखना है टेलर सेव्स क्लोथ्स, एक टेलर जो है हमारे कपड़े सिलता है, ये आपका उत्तर हो जाएगा, तीनों आपको लिख देना है। इसके बाद देखिए चौदह लेसन आपका a visit to historical historical place, मतलब एक जो है यात्रा की हमने हिस्टोरिकल ऐतिहासिक जगह की, ये आपका इसका अर्थ है। इसका देखिए पहला आपको क्वेश्चन है, वेरी शॉर्ट आंसर है आपका यहाँ पर, आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको उत्तर देने को कहा गया बच्चों। देखिए पहला प्रश्न है where is Bhojpur temple situated, मतलब भोजपुर का टेम्पल जो कहाँ पर है, मंदिर कहाँ पर है। उत्तर लिखना बच्चों रायसेन, रायसेन में है। दूसरा है बच्चों name the river which flows near जो है भोजपुर, कौन सी नदी के किनारे जो है आपका भोजपुर स्थित है, तो आपको लिखना है बीतवा, बीतवा इसका राइट आंसर है। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न है कि Anjum played the letters a gate to देखिए मेक अ वर्ड, आपको अगेट इस प्रकार दिया हुआ है, वो आगे पीछे इसमें वर्ड है, मतलब उसमें लेटर है, इसको आपको सही जमा के लिखना है। आपको उत्तर लिखना है बच्चों gate, G A T E gate, gate मतलब आपका होता है दरवाज़ा बड़ा वाला जो आपका घरों के सामने होता है गेट।
इसके बाद बच्चों देखिए आपका आगे है short answer, answer in one sentence. एक वाक्य में बच्चों आपको यहाँ पर उत्तर लिखना है। तो पहला प्रश्न है आपका who build the Bhojpur temple, Bhojpur के टेम्पल को जो मंदिर को किसने बनवाया? तो आंसर लिखना है बच्चों Raja Bhoj build the Bhojpur temple, ये इसका आपका उत्तर हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है when did the school bus reaches Bhojpur, जो स्कूल बस जो कब पहुंची भोजपुर? तो उत्तर लिखना बच्चों the school bus reached Bhojpur at ten o'clock, दस बजे है भोजपुर पहुंची हमारी बस स्कूल की, ये आपको उत्तर लिख देना है। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न है punctuate the following sentence, punctuate करके आपको लिखना है, गलत आपको यहाँ पर दिया हुआ है, आपको सही करके लिखना है। देखिए we enjoyed our lunch in the garden, आपको यहाँ पर दिया हुआ है, इसको आपको सही करके लिखना है। तो बच्चों उत्तर लिखना है आपको we enjoyed our lunch in the garden, आपको देखिए यहाँ पर इस प्रकार करना है, आपको यहाँ जो है पंचुएट कर लेना है और पूरा आपको लिख देना है, इसका राइट आंसर है। इसके बाद देखिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, तो देखिए चौथा प्रश्न है rearrange the words to make a meaningful sentence. Meaningful sentence बनाने के लिए आपको जो आगे पीछे शब्द दिए हुए इसको आपको जोड़ना है। देखिए is a Bhojpur village small beautiful Bhojpur, आपको इसको सही बना के लिखना है। उत्तर लिखना है बच्चों Bhojpur is a beautiful small village, इसका आपका उत्तर है, आपको ये लिख लेना है। इसके बाद देखिए लॉन्ग आंसर आपका यहाँ पर है, answer in two two three sentence, दो से तीन वाक्य में आपको यहाँ पर उत्तर देने हैं। आपको क्वेश्चन नंबर वन है, do you like to go for a picnic, look at the pictures on the page ninety one. Ninety one page में आपको देखना है of your English reader, English reader में आपको बच्चों 91 पेज में देखना है, इक्यानवे पेज में, और आपको यहाँ पर बताना है। Read class four book and write two three sentence बोला गया आपको दो से तीन प्रश्न का उत्तर आपको यहाँ सेंटेंस लिखने हैं, वाक्य लिखने हैं। तो देखिए पहला आपको लिखना है बच्चों वाक्य Bhojpur temple is historical place in the Raisen district. दूसरा आपका हो जाएगा the river Betwa flows nearby, और तीसरा हो जाएगा बच्चों the temple was built by Raja Bhoj. इस प्रकार आपको ये तीन वाक्य यहाँ पर लिख देने हैं, आपके इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद देखिए असेसमेंट आठ है आपका यहाँ पर, इसमें आपको बोला गया है कि word answer in one word, एक शब्द में आपको उत्तर देना बच्चों। पहला प्रश्न है write the opposite of small, small का आपको देखिए अपोजिट मतलब विपरीत शब्द लिखना है। उत्तर लिखना है आपको बच्चों big, B I G, big इसका उत्तर हो जाएगा, आपको ये लिखना है। इसके बाद ये शॉर्ट आंसर है आपका यहाँ पर, आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको यहाँ पर उत्तर लिखना है बच्चों। पहला प्रश्न है who built the Raja build the Bhojpur temple, Bhojpur temple किसने बनवाया? उत्तर लिखना बच्चों Raja Bhoj build the Bhojpur temple, ये आपका पहले प्रश्न का उत्तर हो जाएगा इसका, ये आपको लिखना है। इसके बाद देखिए लॉन्ग आंसर है आपका, आंसर इन टू और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्यों में आपको यहाँ पर उत्तर देना है बच्चों। पहला प्रश्न है write the three sentence from the given table, आपको दिए गए टेबल में से दो तीन वाक्य बनाकर यहाँ पर जो है आपको लिखना है। तो देखिए कुछ इस प्रकार आपका टेबल है, द इस प्रकार आपको दिया हुआ है। तो देखिए आपको यहाँ तीन वाक्य बनाना है। तो देखिए बच्चों पहला आपका वाक्य हो जाएगा the Bhojpur temple was built by Raja Bhoj. देखिए the Bhojpur temple was built by Raja Bhoj. दूसरा हो जाएगा the Bhojpur temple is Rai in in Raisen district, जो रायसेन डिस्ट्रिक्ट है। तीसरा हो जाएगा children went to Bhojpur by bus, जो है चिल्ड्रन जो है भोजपुर बस से गए थे। ये आपका तीनों जो है आपको वाक्य लिख लेना है, इसका उत्तर हो जाएगा।
इसके बाद देखिए पंद्रहवा आपका अध्याय इसमें ग्रीन ग्रास ग्रेव अराउंड, ये आपका देखिए पंद्रहवा लेसन है। देखिए इसमें वेरी शॉर्ट आंसर है बच्चों आपका, आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है what is the colour of a grass, of the grass, जो घास का कलर कैसा होता है घास का, तो आपको लिखना है बच्चों ग्रीन, हरा जो है इसका कलर होता है, आपका उत्तर हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है बच्चों हू बिल्ड्स अ नेस्ट, जो नेस्ट मीन्स घोंसला किसने बनाया, तो उत्तर आपको लिखना है बच्चों बर्ड, बर्ड मीन्स आपको जो है बर्ड ने, पक्षी ने जो घोंसला बनाया। तीसरा बच्चों unjumbled the word a garden, और गार्डन इस प्रकार दिया हो, इसको आपको जंपलेट आगे पीछे इसके आपको लेटर करना है, इसको सही मीनिंगफुल जो है वर्ड बनाना है। उत्तर लिखना बच्चों G A R D E N garden, इसका आपका उत्तर हो जाएगा, ये आपको लिख देना है, इसका राइट आंसर है। इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर है आपका यहाँ पर आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में आपको यहाँ उत्तर देना है। पहला प्रश्न है बच्चों what is the poem about, poem किसके बारे में है, तो उत्तर लिखना है बच्चों the poem is about green grass, इसका आपका उत्तर है, आपको लिख देना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर टू है where was the tree, tree पेड़ कहाँ है, तो उत्तर लिखना बच्चों कहाँ था, तो उत्तर the tree was in the garden, जो है पेड़ जो है गार्डन में था। तीसरा बच्चों वेयर is the next, जो है घोंसला कहाँ था, तो the next the nest was on the twig, ये इसका आपका उत्तर आ जाएगा। थर्ड जो है आपका क्वेश्चन है इसका। इसके बाद देखिए लॉन्ग आंसर है आपको यहाँ पर कि write two sentence from the given table, दिए गए आपको टेबल से तीन जो है सेंटेंस बनाने दो और आपको लिखने हैं। तो देखिए the egg the nest the branch was in on on the next tree, इस प्रकार का आपको यहाँ पर टेबल दिया हुआ है, इसको आपको बनाना है। एग्जाम्पल देखिए the egg was in the nest, तो आपको देखिए पहला लिखना है the egg was in the nest, ये आपका पहला आपका हो जाएगा। दूसरा लिख देना बच्चों आपको इसमें the branch was on the tree, इस प्रकार आपको यहाँ पर दो वाक्य बना लेने, इसका सही उत्तर आपका होगा। इसके बाद देखिए असेसमेंट वन टेन नाइन है बच्चों आपका यहाँ पर, जिसमें आपका आंसर इन वन वर्ड, एक शब्द में आपको उत्तर दिए बोला गया है। पहला प्रश्न है वेयर वाज द एग, तो हो जाएगा बच्चों इसका in the nest, in the nest आपको एक शब्द में उत्तर देना है, तो आपका देखिए इन द नेक्स्ट मतलब घोंसले में, इसका उत्तर हो जाएगा। इसके आगे हम बढ़ेंगे तो देखिए शॉर्ट आंसर आपको यहाँ पर बोला गया है, शॉर्ट आंसर है आपका आंसर इन वन वर्ड, एक वाक्य में आपको उत्तर देना है। पहला प्रश्न है बच्चों rearrange the word and make meaningful sentence, आपको वर्ड को रीअरेंज करना है और मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। लेकिन बच्चों आपका यहाँ पर देखिए आपको यहाँ वर्ड दिया ही नहीं है, आपका मिसप्रिंट हो चुका है या आपका मिसप्रिंट है, या आपको पहले क्वेश्चन का आंसर कुछ नहीं लिखना है। उसके बाद देखिए सेकंड है आपका वाज अ ट्री there, तो आपको इसको देखिए मीनिंगफुल बनाना है, तो आपका इसका हो जाएगा देयर वाज अ ट्री, ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा, ये आपको लिख देना है। इसके बाद देखिए लॉन्ग आंसर बोला गया बच्चों आपको long answer, answer in two और थ्री सेंटेंस, दो से तीन वाक्य में आपको जो उत्तर लिखना है। तो देखिए पहला प्रश्न है आपका राइट टू से three sentence on the tree, तो देखिए पहला आपको लिखना है the tree was in the garden, दूसरा लेवल लिखना है बच्चों उत्तर में the more branches on the tree, और आगे लिखना है बच्चों आपको तीसरे में द जो है ट्री गिवन अस फ्रूट्स, ये आपका इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों, आपको पूरा लिख देना है। इस प्रकार आपका जी कक्षा चौथी का यहाँ पर सभी अध्याय के सॉल्यूशन बच्चों हमने आपको प्रोवाइड करवा दिए। सो आई होप ये आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए इस प्लेलिस्ट का लिंक, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और आने वाली हर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching this video.